जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं सिट्रिजिन टैबलेट। सिट्रिजिन टैबलेट का उपयोग कब किया जाता है, डॉक्टर किन किन दवाओं के साथ सिट्रिजिन का टैबलेट उपयोग करने के लिए देते हैं, या हम कभी कभी खुद से सिट्रिजिन टैबलेट लेते हैं, ये किस काम में, किस कंडीशन पे, किन दवाओं के साथ देना चाहिए, किन दवाओं के साथ नहीं देना चाहिए, इसका पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। सिट्रिजिन टैबलेट की पहले हम डोज की बात करते हैं। जैसे कि एडल्ट में 10 mg दिन में एक बार देने के लिए डॉक्टर देते हैं, मरीज को प्रेस्क्राइब करते हैं। इसे आप जैसे 10 mg का अगर है सिट्रिजिन टैबलेट तो इसे आप 5 mg करके, यानी 5 mg एक बार और 5 mg दो बार, यानी सुबह और शाम करके इसे दो बार ले सकते हैं, पाँच पाँच mg करके। यानी पूरे दिन में 10 mg लेने की सलाह दी जाती है डॉक्टर के द्वारा। जैसे कि अगर 10 mg सलाह देने के लिए कहा जाए तो इसे पाँच पाँच mg करके आप सुबह शाम ले सकते हैं। और सिट्रिजिन टैबलेट का डोज 20 mg जा सकता है, पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर मेडिसिन को निर्धारित करके देते हैं। मरीज को कितनी ज़्यादा तकलीफ है, कितनी ज़्यादा बीमारी है, उस हिसाब से डॉक्टर इस मेडिसिन का दवा निर्धारित करके बताते हैं। जैसे कि अगर छः महीने से कम का बच्चा है तो उसे डॉक्टर के द्वारा सिट्रिजिन मेडिसिन नहीं देने की सलाह दी जाती है। जैसे कि अगर बच्चा दो से छः साल के बीच में है तो उसे ढाई एम जी की सलाह दी जाती है दिन में दो बार। और अगर जैसे कि बच्चा छः से बारह साल के बीच में है तो उसे फाइव एम जी बी डी के हिसाब से डोज निर्धारित करके डॉक्टर देते हैं बच्चे की वेट, बॉडी वेट और, और उसके उम्र और उसकी समस्या को देखते हुए। कंडीशन के हिसाब से इसका डोज घटा बढ़ा करके भी दिया जाता है। जैसे कि अगर बारह साल के ऊपर का है तो उसे एडल्ट डोज ही दिया जाता है। जैसे कि हम ऊपर एडल्ट डोज बता चुके हैं आपको दस से दस एम जी दिन में एक बार। और या बच्चे की या उस व्यक्ति को जिसे देना है उसके बॉडी वेट के हिसाब से डॉक्टर उसकी उम्र और उसकी बीमारी और उसकी कंडीशन को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करके फिर बताते हैं। चलिए अब सिट्रिजिन मेडिसिन की यूजेस जान लेते हैं। इसका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है, किस किस बीमारी, किस किस समस्या में। जैसे कि एलर्जिक कंडीशन की समस्या में, एलर्जी अगर किसी प्रकार का एलर्जी है तो उस कंडीशन में इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि एलर्जी की वजह से छींकें आने लगती है और उसे सर्दी का एहसास होने लगता है, तो अगर एलर्जी की कंडीशन है तो उसमें भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। जैसे छींक आ रही है तो उसमें भी। एलर्जी राइनाइटिस का मतलब होता है बार बार छींकें आना या नाक बहना। अगर इस समस्या में सिट्रिजिन टैबलेट का उपयोग किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। स्किन एलर्जी, अगर स्किन पर एलर्जी की समस्या हो जाती है जिसे अर्टिकेरिया कहा जाता है, तो यानी स्किन एलर्जी अर्टिकेरिया की समस्या में सिट्रिजिन टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। और जैसे कि एलर्जिक अस्थमा, यानी एलर्जिक अस्थमा की कंडीशन में भी सिट्रिजिन टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं, डॉक्टर देते हैं करने के लिए। चलिए जान लेते हैं कि कब सिट्रिजिन का टैबलेट नहीं लेना चाहिए, किस बीमारी में, किस समस्या में। जैसे कि अगर किसी को किडनी की प्रॉब्लम है तो वहाँ पर रेनिटिडीन का टैबलेट नहीं लेना चाहिए। लीवर की समस्या में नहीं लेना, अगर लीवर संबंधित कोई बीमारी है तो उसमें भी इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंसी की कंडीशन में सिट्रीजिन का टैबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। और भी कई समस्या हैं जो आप इमेज में देख रहे हैं तो इस परेशानी में आपको सिट्रीजिन का टैबलेट बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं लेना चाहिए। चलिए जान लेते हैं सिट्रीजिन टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकता है। जैसे कि एब्डोमिनल पेन की समस्या हो सकती है, आपको पेट में दर्द का हो सकता है, ड्राई माउथ की समस्या हो सकती है, नोजिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है और डिजीनेस की समस्या हो सकती है, हेडेक हो सकता है, डिप्रेशन की समस्या हो सकती है, रेशेस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं सिट्रीजिन के जो देखने को मिलते हैं। ये वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए है। अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें, या वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए है।